तो दोस्तो वेलकम टू SSC General Science तो चलिए शुरू करते हैं आज के जो 10 important questions है General Science के उनको शुरू करते हैं फस्ट question है coronavirus का नाम कहां से पड़ा फस्ट option है इसमें corona-like projection जैसे अनुवानों के कारण leaf-like projection जैसे अनुवानों के कारण जीटो की उनकी सेय चैसे अरचना के कारण उप्रग्त मेंसे कोई नहीं की corona virus का नाम है नीग ताज जैसा तो जैसे is इस 용 में पड़ा तो उसमें जो कौन सा उप्सन आएगा तो इसमें चीक आने पर अपनी नाक और मुहों को डखकर रखे अपने आहार में अधिक लैसून सामिल करे थार्ड उप्षन है एंटिबायोटिक्स उप्चार के लिए अपने डोक्टर से मिले और फूर्थ उप्षन है हर गंठे के बाद अपने हाथ दोए तो आप सभी को पता है कि इसमें कौन सा उप्षन आएगा इसमें उप्षन आएगा फर्स्ट उप्षन आएगा यानि इसका आंशर क्या होगा फर्स्ट होगा यानि आंशर कुन सा आएगा फर्स्ट आएगा थाड़ क्यूशन है कि मदुमक्यों फूलों से मकरंद एकत्र कर इसे भंडारित करती हैं क्योंकि फूल और उनका मकरंद वर्स में केवल कुछ समय ही उपलब्द होते हैं second option में अधिक सहथ की परवर्ती होती है third option में इन में आलश्य की परवर्ती होती है और ऐसा करने से उन्हें खाने का भंडार एकत्र होने के बाद काम नहीं करना पड़ता और जो fourth option है उप्युक्त सभी तो आप जैसा का आप सभी जानते हो क्योंकि जो मकरंध है जो पुस्पों में केवल कुछ समय ही उपलब्द रह पाता है तो इस वजह से इसमें कौन सा option आएगा इसमें option आएगा first option ने आएगा धर्मा कोल वायू थर्ड है मानव शरीर चोथा दिया हो है option एलूमूनियम की पत्ति फिर लिखा हो है उप्युक्त खत्रों में से कौन सा या कौन से विदूत का चालक या विदूत के चालक के उदार्ण है तो आप सभी को पता है वायू जो है वो क्या है विदूत की कूछ पत्ति चालक है धर्मा कोल भी क्या है विदूत का कूछालग है एनू मुलियम की पत्ति और मानव सरीर विदूत के क्या है तो इसमें से कौन सा option आएगा उप्सन दिये है केवल first और second तैनि वायू और धर्माकोल क्या है यह विदूत के कूछालग होते हैं तो यह option नहीं हो आपस्न दियाओ compliant केवल hak maioria यैनि 2 और 3 यह भी नहीं होगा का थीसरा हासा चर आपसिंद्यायों केवल त एक कर तेन झाफ यैनि केवल 3 और जो 4 और क्या होंगे विद्युद के सुचा लग होंगे तो आटस्व है सी पांच वह गिसे तरह चुशन है सबसे बड़ी आंखे किस संधानी प्रानी की होती है तो इसमें फॉस्ट उफ्शन दिवावा हीरन, चुहा, कुत्ता, बकरी तो इसमें कौन सा उफ्शन आएगा दोस्तो इसमें उप्शन आएगा फस्ट यानि हीरन यानि अब्सक्राइगा फॉस्ट है इसी तरह से आप नएक्स कुषिण है कि तांबा कोपर का सत्रू है या कौन है गंधक सोना चान्दी लौहा तो इसमें कौन सा अफशन आएगा इसमें फॉस्ट यानि जो गंधक जो है नि जो सलफर्दातू है वो तांबे का क्या होता है तुर होता है तो इसी तरह से हैं। कि चंदर मापर एक बमrend विश्फट होता है इसकी आवाज परत्वी कर सुनाई देगी औप संद्या है दो दिन बाद में और ये कभी नई तऑ एक सबाद में और फोर्फ दिया एक महीने बाद में क्योंकि आप सभी जानते हो क्योंकि द्धुनी तरंगों को ट्रैवल करने के लिए माध्यम के आउसकता होती है क्योंकि द्धुनी तरंग के कौन सी तरंग है कि मैकनिकल वेव हैं तो इनको किसी माध्यम के आउसकता होती है जोगी चंदर मापर कोई माढ्यम नई है तो इसके आवाज प्रत्वी पर कभी भी आपको सुनाई nay देगी यह नि जया कभी सुनाई नहीं देगी तो कौना अप्शन आएगा इसने चाहिए अप्शन आएगा इसका आंसर क्या होगा पी आएगा इसी तरह से जो थारी कुशन है वो एट कुशन है वो लिखा होगा है कि यदि द्रेवमान परिवर्तित हुए बिना प्रत्वी अपनी वर्तमान तिर्जा की शुकुडगर आदी रह जाए तो दिन होगा पहर दादग कमें अधुम यहां कि कर भरख़ागा है कि यहां देर दे Solomon में फसती को लेट जाने की सलार दी जाती है क्योंकि दिखावस में छेतर पल अधिक होने से दाब कम हो जाता है सेगेंड उप्शन है छेतर पल अधिक होने से दाब ज्यादा हो जाएगा थर्ड उप्शन दियावस छेतर पल अधिक होने से दाब पर कोई परभाव नहीं पड़ता जो है उप्यूकत में इसमें कोई साउपसिन आएगा युगी 6 तरफ अधिक हो जाने से क्या हो जाएगा दाब कम हो जाएगा तो कौन सा उपसर आएगा इसमें फर्स्ट उपसन आएगा दोस्तों जिसने भी तक सब्स्ट्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्स्ट्रा तो आप सभी को मालूम है कि जो मास्पेशियों में जो लेक्टिक अमल के जमाव हो जाने से क्या हो जाता है धकान सुरूर हो जाती है तो इसमें कौन सा अप्षन आएगा इसमें आएगा फर्स्ट आप्षन आएगा धन्यवाद